Good morning students, how are you? I hope you all are good and doing a good job. Today we are discussing your worksheet number 121. This is a mathematics worksheet in which you have to learn to learn about calculation of area with the help of grids. आपको जो ग्रिड होती है यानी कि फोर ऐसा जो स्क्वायर फॉर्म होता है उसके माध्यम से जो हम एरिया निकालते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। ये आपने पिछली वर्कशीट में भी थोड़ा सा डिस्कस किया था हमने इसके बारे में, आगे हम इससे ज़्यादा डिस्कस करेंगे। और इस वर्कशीट की डेट है थर्टी नवंबर 2021। तो वर्कशीट शुरू करने से पहले आपको आपकी क्लास, सेक्शन, आपका नाम और आपकी टीचर का नाम लिखना, फिर वर्कशीट स्टार्ट कर देनी है। तो हम भी वर्कशीट शुरू करते हैं। नीचे दिए गए चित्रों को एक जैसा बनाने की कोशिश की गई थी, परंतु बनाते समय चित्र दो में कुछ गलतियां हो गई हैं। आप किन्हीं चार गलतियों को ढूंढकर अपने अध्यापक या अध्यापिका के साथ साझा कीजिए। तो चलिए कर लेते हैं। तो सबसे पहले क्या फ़र्क है, ये घास अलग है, यहाँ पर घास में ये बना हुआ है, वहाँ पर इस वाले में नहीं है, तो घास अलग है। दूसरा देखिए, ये मुंह का डिज़ाइन अलग है, मुंह अलग है। फिर देखिए आंख के पास जो ये डिज़ाइन बना हुआ है यहाँ पर है या नहीं है, यानी आंख अलग है। और तीसरा देखिए, चौथा देखिए, ये यहाँ पूंछ के पास निशान है, पूंछ के पास निशान है। ठीक है, तो चार ये कमियां हो गई हैं। पहला घास अलग है, दूसरा मुंह का डिज़ाइन अलग है, आंख का के पास ये गोले नहीं है, और लास्ट में ये पूंछ के पास निशान नहीं है। ठीक है, तो उम्मीद है आपको ये समझ आए होंगे। अब आगे देखते हैं क्या करना है। हमें करना है वर्ग ग्रिड से क्षेत्रफल। वर्ग ग्रिड से क्षेत्रफल कैसे निकालते हैं पहले आपको बता देती हूँ। ये जो इस तरीके का पेपर होता है ये हमारा ग्रिड का पेपर यानी कि ग्राफ पेपर कहलाता है। ठीक है, इस ग्राफ पेपर में हम कैसे क्षेत्रफल निकालते हैं वो चीज़ देख लीजिए। जितने ये स्क्वायर होते हैं, वेट, ये जो एक स्क्वायर बनता है ये हमारा एक सेंटीमीटर का होता है। ठीक है, जितने ये पूरे पूरे होते हैं उसे हम एक दो तीन चार गिनते हैं। अगर ये कहीं पर भी ऐसे आधा हो तो हम आधे को आधा कंसिडर करते हैं। ठीक है, और दो आधे मिलकर एक बना देते हैं। और अगर ये आधे से ज़्यादा एरिया ले रखा है किसी में तो वो एक कंसिडर होगा, लेकिन अगर आधे से कम एरिया है, मान लीजिए इतना ही है, तो ये कंसिडर यानी कि ये कैलकुलेट नहीं किया जाएगा। ठीक है, तो ये इसकी कुछ खास बातें जो आपको समझ लेनी चाहिए, उसके बाद ही आप इसका क्षेत्रफल निकाल पाएंगे।
और क्षेत्रफल क्या होता है? क्षेत्रफल है एक समान, एक आकृति समतल कागज़ पर कुल कितना स्थान घेरती है, वह इसका क्षेत्रफल कहलाता है। ठीक है, चलिए। रोहन की अध्यापिका ने आज एक वर्ग सेंटीमीटर वाले ग्रिड कागज़ पर बच्चों को एक आकृति बनवा, बनाने के लिए कहा। रोहन और फिरोजा ने इस प्रकार के चित्र बनाए हैं। देखिए, ये फिरोजा का चित्र है, उसने कितने लिए हैं? उसने ऊपर वाले कॉलम में नौ ग्रिड लिए हैं और नीचे वाले में भी नौ, तभी अठारह हो गए। रोहन ने कैसे लिया है? रोहन ने इधर से छः लिए और नीचे की तरफ़ से तीन लिए, यानी कि अगर हम इस सबको गिन लेते तभी भी इसका जो योग होगा वो अठारह ही होगा, यानी कि छः छः, बारह, छः, तीन, अठारह। और फिरोज़ा ने कैसे बनाया है? फिरोज़ा ने नौ सेंटीमीटर और नौ सेंटीमीटर यानी कि लंबाई उसने ली दो सेंटीमीटर और चौड़ाई ली नौ सेंटीमीटर। यहाँ पर रोहन ने क्या किया? लंबाई तीन और चौड़ाई छः सेंटीमीटर ली। ठीक है, आगे देखते हैं। अध्यापिका जी ने कहा कि इन दोनों चित्रों को देखकर पता लगाओ कि दोनों में से किसका चित्र बड़ा है। फिरोजा और रोहन दोनों को ही अपना चित्र बड़ा लग लग रहा था। अध्यापिका ने समझाया कि हमें बड़ी आकृति का पता लगाने के लिए इन दोनों आकृतियों का क्षेत्रफल निकालना होगा। इसके लिए हमें आकृति के अंदर आए सभी वर्गों को गिनना है, जैसा कि ऊपर के चित्र में दिखाया गया था। तो जब दोनों ने गिने होंगे तो कितने निकले होंगे? हमने पहले देख लिए कि दोनों के अठारह अठारह है ना। फिरोजा रोहन और फिरोजा ने अपने अपने आयत का क्षेत्रफल निकाला तो पता चला कि दोनों आयत के क्षेत्रफल अठारह सेंटीमीटर ही हैं और ये दोनों बराबर हैं। ठीक है, तो याद रहे कि इस ग्रिड का प्रत्येक हिस्सा एक सेंटीमीटर के डिब्बे में से बना है। अतः क्षेत्रफल गिनने गिनने के बाद वर्ग सेंटीमीटर अवश्य लिखें और यदि आपकी आकृति मीटर में नापी गई हो तो आपको क्षेत्रफल के साथ वर्ग मीटर लिखना है, क्योंकि जो जब हम क्षेत्रफल निकालते हैं तो उसके आगे वर्ग लगाना ज़रूरी होता है। ठीक है, सेंटीमीटर की पावर टू स्क्वायर, ठीक है, ऐसे हम लिखते हैं इसे। तो आइए शुरू करते हैं। आइए हम भी रोहन और फिरोजा के साथ दी गई अलग अलग आकृतियों के क्षेत्रफल का पता लगाते हैं। यहाँ पर देखिए, जो मैंने आपको भी बताया था कि दो आधे वर्ग मिलकर एक वर्ग बनाते हैं, आधे से कम वर्ग को नहीं गिनते गिनते और आधे से वर्ग ए, अधिक वर्ग को एक माना जाता है। ठीक है, चलिए अब आगे देखें। पहली हमारी है आकृति नंबर एक, यानी कि ये वाली आकृति। तो इसमें हम गिन लेते हैं कि पूरे वर्ग कितने हैं। पूरा वर्ग है एक, दो, तीन और चार। चार हमारे पूरे वर्ग हैं और उसके बाद आधे आधे कितने वर्ग हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। आठ जो है हमारे आधे वर्ग हैं, यानी कि पूरे वर्ग कितने बने? चार। तो इसका क्षेत्रफल कितना होगा? चार जमा चार बराबर आठ वर्ग सेंटीमीटर, वर्ग सेंटीमीटर। ठीक है, अगला है चित्र दो, चित्र बी यानी ये वाला। इसमें पूरे वर्ग कितने हैं? एक, दो, दो पूरे वर्ग हैं। आधे वर्ग कितने हैं? एक, दो, तीन, चार।
चार आधे वर्ग हैं, यानी कि पूरे वर्ग कितने हैं? दो, यानी कि चार वर्ग सेंटीमीटर। इसको आप सेंटीमीटर स्क्वायर भी लिख सकते हैं। चित्र सा सी जो है हमारा वो ये है, इसमें देखें पूरे वर्ग कितने? एक, दो, तीन जमा आधे वर्ग कितने? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः आधे वर्ग हैं, इसका मतलब है तीन पूरे वर्ग हैं। ये हो गया हमारा छः सेंटीमीटर स्क्वायर। चित्र डी क्या कौन सा है? ये है हमारा चित्र डी। तो इसमें देखते हैं कितने पूरे वर्ग हैं हमारे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ। नौ तो हमारे पूरे वर्ग हैं। अब आधे वर्ग देखते हैं कितने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और दस। दस हमारे पूरे वर्ग हैं, यानी कि पाँच हमारे, दस हमारे आधे वर्ग यानी कि पाँच हमारे पूरे वर्ग हुए। तो ये कितना हो गया? नौ और पाँच, ग्यारह सेंटीमीटर स्क्वायर। चित्र ई देखते हैं, ये वाला। इसमें पूरे वर्ग गिन लेते हैं कितने? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। और क्योंकि ये आधे से ज़्यादा है तो ये भी पूरा वर्ग, यानी कि आठ हमारे पूरे वर्ग हैं। और आधे वर्ग कितने हैं? आधा वर्ग हमारा एक भी नहीं है, यानी कि ये वाला भी पूरा वर्ग कंसिडर हो जाएगा। एक सेकेंड, दोबारा गिनते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, और ये हमारा हो गया नौ, क्योंकि ये आधे से ज़्यादा है। नौ पूरे वर्ग हैं और आधे वर्ग एक भी नहीं, क्योंकि ये आधे से कम है, ये भी आधे से कम है, तो ज़ीरो, यानी कि हमारा ये हो गया नौ सेंटीमीटर स्क्वायर। अब यहाँ पर आपको लिखने का तरीका मैं बता देती हूँ। आपको लिखना है सेंटीमीटर की पावर दो, तो हमारा ये इसका मतलब हो जाएगा वर्ग सेंटीमीटर। ठीक है, तो आप इस तरीके से लिख सकते हैं। तो उम्मीद है आपको ये वर्कशीट समझ आई होगी। अगर समझ आई तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.